इस लाल बटन को दबाएं अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और हमारी हर वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें हलो फ्रेंट्स कैसे आप सब स्वागत है आपको एक नई और एक्साइटिंग वीडियो में इस वीडियो में करने वाला हूँ Redmi Y2 और SS Zenfone Max Prime 1 का कैमरा कंपैरजन जो कि आप देख सकते हैं पीछे की तरफ आपको Y2 में देखने के लिए मिलते हैं 12 प्लस 5 के डूल रियर कैमरा वहीं SS में आपको देखने के लिए मिलते हैं 13 प्लस 5 के डूल रियर कैमरा फ्रंट के अगर आप बात करने तो Zenfone में आपको सिरफ 8 में अपसल का कैमरा देखने के लिए मिलता है लेकिन Y2 में आपको मिलता है 16 में अपसल का AI वाला कैमरा तो यहां पर हम शुरुआत करते हैं camera samples है जो के सबसे पहले आपको rear camera के camera samples देखने के लिए मिलेंगे मैं आपको बता दूँ कि सब photos आपको सबसे पहले एक normal photo देखने के लिए मिलेगी उसके बाद आपको उसी photo का एक portrait shot देखने के लिए मिलेगा सबसे पहली फोटो के अगर आप बात करने फ्रेंट सबसे बड़ा डिफ्रेंस जो आपको यहां पर देखने के लिए मिल रहा है वो है colors का Zenfone के colors आपको काफी इच्छे देखने के लिए मिलते हैं as compared to Redmi Y2 Redmi Y2 में आपको थोड़े से washed out colors देखने के लिए मिलते हैं अगली फोटो के अगर आप यहां पर बात करने फ्रेंट सबसे अगें थोड़ी harsh conditions में लिए हुआ फोट है देखिन अगर आप यहां पर फोटो देखेंगे दोनों ही फोटो में काफी इच्छी फोटो आपको देखने के लिए मिल चुकी है colors again अगर आप देखेंगे तो SS के colors काफी बहतर है और यहां पर portrait mode में ने apply नहीं किया है फिर भी आपको background में थोड़ा blur देखने के लिए मिल रहा है अगली फोटो अगर आप यहां पर देखेंगे फ्रेंज यह एक normal mode में लिए हुई फोटो है portrait mode यहां पर reply नहीं किया हुआ फ्रेंज अगर आप यहां पर फोटो को देखेंगे दोनों ही फोटो में काफी अच्छी आ चुकी है यहां पर colors का आपको difference देखने के लिए मिलेगा Redmi Y2 में थोड़े से cold colors है as compared to Zenfone Max Pro M1 जहां पर आपको थोड़े warm colors देखने के लिए मिलते हैं अगली फोटो अगर मैं इसी फोटो का एक portrait शोट आपको दिखाऊ हूँ उसमें मैं आपको काफी सारे differences दिखा पूँगा फ्रेंज और यहां पर अगर आप देखें फ्रेंज Y2 की फोटो यहां पर काफी अची है Y2 की edge detection यहां पर काफी अची है as compared to Zenfone यहां पर जो sharpness है वो काफी अची है Y2 में लेकिन SS Zenfone Max Pro M1 जो है वो जादा अच्छे से यहां पर edge को detect नहीं कर पाया है और जो sharpness है वो बिल्कुल खतम हो चुकी है फोटो की अगली फोटो की अगर आप बात करेंगे फ्रेंज इंडोर लाइटिंग की एक फोटो है यहां पर colors बिल्कुल exact opposite हो चुके हैं अब Y2 के colors थोड़े warm लग रहे हैं और SS के colors थोड़े से cold रगे हैं अगर आप इंडोर की बात करते हैं detailing की अगर आप बात करें मैं यहां पर थोड़ा सा zoom in कर लेता हूँ दोनों ही photos को तांके आप अच्छे से देख पाएंगे किसकी detailing यहां पर जादा है यहां पर अगर आप देखेंगे friends जाला difference आपको देखने के लिए नहीं मिलता दोनों ही phones में similar clarity आपको देखने के लिए मिलती है similar detailing आपको देखने के लिए मिलती है अगली photo अगर आप इसी photo का एक portrait short देखेंगे friends तो आप देख पाएंगे कि दोनों ही phones में काफी इच्छा आ जुका है और colors again यहाँ पर Zenfone में थोड़े cold देखने के लिए मिल रहे है as compared to Y2 अगर आप indoor lighting की बात करते हैं अगली फोटो अगर आप देखेंगे friends यहाँ पर बहुत बड़ा difference है अगर मैं यहाँ पर zoom in करता हूँ थोड़ा nuts और bolts पे तो आप देख पाएंगे कि जो detailing है वो SS Zenfone Max Pro M1 में बहुत जाला है as compared to Y2 जहाँ पर आपको detailing बहुत कम देखने के लिए मिल रही है अगली फोटो अगर आप देखेंगे portrait mode की दोनों ही phones में हाँ पर काफी अच्छा edge detection हो गया है किसी भी phone में कोई भी दिकर नहीं है और colors अगेन थोड़े Y2 के washed out लग रहे है as compared to Zenfone Max Pro M1 edge detection आप देख सकते हैं colors बाकी अगर आप बात करेंगे तो काफी अच्छे आपको देखने के लिए मिलते हैं SS में उसी के साथ अगली फोटो अगर आप देखेंगे थोड़ा pink color का एक flower है जिसको अगर आप देखेंगे दोनों ही photos में काफी अच्छे से focus में है और detailing again अगर आप देखेंगे यहाँ पर SS की थोड़ी सी मुझे ज़ादा लग रही है as compared to Y2 अगली photo जो इसी photo का एक portrait शोट है वहाँ पर अगर आप देखेंगे friends दोनों ही phones again portrait mode को काफी अच्छे से capture करते हैं agitating काफी अच्छे से है और अगर आप यहाँ पर zoom in भी कर लेते हैं तो दोनों ही phones में जो flower है वो काफी अच्छे से focus में आपको दिखेगा अगली photo के अगर आप बात करेंगे friends यहाँ पर थोड़ा सा long shot में ने दिया है जिसमें आपको काफी greenery देखने के लिए मिल रही है colors again से मैं आपको बोलना चाहूँगा friends के Y2 के colors आपको थोड़े से washed out देखने के लिए मिलते है as compared to Zenfone जहाँ पर colors थोड़े आपको बहतर देखने के लिए मिलते है हालां के indoor में अगर आप जब आप देखेंगे friends आगे मैं आपको दिखाऊँगा वहाँ पर थोड़ा colors का आपको difference देखने के लिए मिलेगा again यहाँ पर अगर आप देखेंगे detailing यहाँ पर मैं बात करूँ sharpness की बात करूँ तो SS में काफी ज़ादा है लेकिन अगर आप portrait mode की edge detection की बात करें वो यहाँ पर Y2 में बहतर है as compared to Zenfone अगली photograph देखेंगे friends यहाँ पर indoor lighting की एक photo है यहाँ पर portrait mode को मैंने enable नहीं किया है और दोनों ही phones में काफी अची detailing आपको देखने के लिए मिल रही है अगली photo यहाँ पर portrait mode में है दोनों ही photos में कुछ जाला difference नहीं है दोनों phones में detailing यहाँ पर काफी अची है last photo जो rear camera की है वो मैंने यहाँ पर colors के लिए capture की है friends यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ indoor lighting की अगर आप बात करें Y2 में आपको काफी natural colors देखने के लिए मिलते हैं as compared to Zenfone यहाँ पर अगर आप Redmi Y2 का box देखेंगे Y2 का box यहाँ पर बिल्कुल red color का आपको देखने के लिए मिलता है जोकि exact colors आपको Y2 में ही देखने के लिए मिलते है Zenfone में अगर आप देखेंगे तो आपको pink type का box यहाँ पर दिख रहा है अब हम बात करते हैं कुछ selfie photos की friends यहाँ पर अगर आप देखेंगे selfie photo यहाँ पर selfie camera Redmi Y2 का 16 Megapixel का है जोकि काफी जादा है Zenfone से जहाँ पर आपको सिरफ 8 Megapixel का camera देखने के लिए मिलता है उसे के साथ अगर आप देखेंगे यहाँ पर detailing, exposure और overall अगर आप colors की बात करेंगे तो आपको Y2 में बहतर देखने के लिए मिलते हैं अगर आप front camera की बात करते हैं front camera performance Y2 की काफी बहतर है as compared to Zenfone अगर आप यहाँ पर portrait mode की बात करने तो जादा अच्छा लग रहा है Y2 में as compared to Zenfone इवन अगर आप exposure और detailing की बात करते हैं वो भी Y2 में बहतर है as compared to Zenfone Max Pro M1 यहाँ पर थोड़ी सी low lighting की photo है, जादा low lighting नहीं है लेकिन आप notice कर सकते हैं कि उतनी clear photo आपको दोनों ही phones में देखने के लिए नहीं मिली है और exposure का again यहाँ पर difference है जो के Y2 में थोड़ा आपको बहतर देखने के लिए मिलता है अगरी photo यहाँ पर beauty mode को apply करके है friends, last वाली जो photo थी उसमें मैंने beauty mode को apply नहीं किया था अगर मैं यहाँ पर apply कर देता हूं beauty mode तो आप देख पाएंगे Redmi Y2 में काफी अच्छे तरीके से काम करता है beauty mode as compared to Zenfone जहाँ पर पूरा artificial effect लगता है लेकिन Y2 में काफी natural effect लगता है अगरी photo यहाँ पर again एक portrait mode की photo है जोके दोनों ही phones में काफी अच्छे है लेकिन again exposure की वैजसे Y2 की photo थोड़ी जादा बहतर लगती है इसके बाद कुछ low light camera samples है friends, जोके दोनों ही phone से again ने front camera से shoot किये हुए है यहाँ पर अगर आप बात करेंगे बहुत बड़ा difference आपको देखने के लिए मिलता है Y2 की photos बहुत अच्छी दिखती है आपको SS Zenfone Max Pro M1 से अगेन जो difference है वो exposure की वैज़े से है अगर आप देखेंगे Y2 का exposure यहाँ पर काफी अच्छा है और photo जो है वो काफी light up आपको देखने के लिए मिल रही है compared to Zenfone जहाँ पर आपको थोड़ी dark photo दिख रही है अगली photo अगर आप इसी photo को मैं portrait mode में आपको दिखाऊं यहाँ पर अगेन आप देख पाएंगे Y2 की photo काफी बहतर है और Zenfone में आपको बहुत सारी noise देखने के लिए मिल चुकी है अगली photo अगर आप देखेंगे friends अगेन एक low light की photo है यहाँ पर noise दोनों ही photos में है लेकिन क्योंकि Y2 में थोड़ा exposure जाला है उसकी वैसे photo थोड़ी lighten up हो चुकी है और photo थोड़ी जादा बहतर लगती है और यहाँ पर last photo एक portrait mode की photo है friends जोके again अगर आप देखेंगे Y2 में exposure काफी इच्छा है और जो photo की detailing है वो काफी अच्छी लगती है अगर आप compare करते है Zenfone से यहाँ पर rear camera का एक video sample है friends जोके मैं दोनों ही phone से full HD quality में shoot कर रहा हूँ मैं आपको बता दूँ के SS Zenfone Mac Prime 1 यहाँ पर 4K भी sport करता है लेकिन दोनों phones को similar pattern पर रखने के लिए मैं दोनों ही phone से full HD quality में shoot कर रहा हूँ उसी के साथ मैं आपको बता दूँ के Redmi Y2 यहाँ पर image stabilization को sport करता है उसकी वाज़े से Redmi Y2 की footage आपको काफी smooth देखने के लिए मिल रही है colors वगएर आप देख सकते हैं friends दोनों ही phones में similar देखने के लिए आपको मिल रही है लेकिन जैसे के आपको photos में SS के colors थोड़े से bright देखने के लिए मिल रहे थे वैसे ही वीडियो में भी देखने के लिए मिल रहे है focus के अगर आप बात करें यहाँ पर आप देख सकते हैं Y2 थोड़ी सी hunting करता है focus के लिए Zen phone दिल्कुल भी hunting नहीं करता यह front camera का एक video sample है friends जोके मैं दोनों ही phones से again full HD को आती में shoot कर रहा हूँ दोनों ही phones maximum full HD ही sport करते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले मैं थोड़ी सी low lighting में यहाँ पर खड़ा हूँ हूँ और noise वगएर आप देख सकते हैं किसमें आपको जादा देखने के लिए मिलती है अब हम चलते हैं थोड़ी अच्छी lighting में और देखते हैं कि किस phone में colors वगएरा हमें जादा बहतर देखने के लिए मिलते हैं यहाँ पर अपर आप देख पाएंगे friends मेरे इसाब से colors जो हैं और Redmi Y2 में थोड़ी से soft हैं थोड़ी से जादा बहतर हैं as compared to Zenfone Max Pro M1 बाकी आप देख सकते हैं friends exposure वगएरा की मुझे लगता है दोनों भी phones में से किसी में भी कोई जादा दिकत नहीं है दोनों में exact same तरह का exposure आपको देखने के लिए मेरा है हलांकि Redmi Y2 का exposure मुझे थोड़ा सा बेटर लग रहा है as compared to Zenfone Max Pro M1